सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरे नमस्ते मैं प्रतिवा चोहान आप सभी का स्वागत करती हूँ मैं अपने निव व्लॉग में इदर मिले जी गोलू से, तो इसका निकनेम गोलू है, इदर को मुड़, Hello friends, Good morning, मैं बना रही हूं, क्या बना रही है, बंदीरी के बेड़न की रोटिया, अच्छा, तो इदर देखे, इदर बढ़िया से बनाई जा रही है, आच्छा से इदर तवा लगा दिया है, तो इसको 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 किस तरष मिले पतलेटेखे, इसमें डालाना ऐससे बना है जाता है, मैं तो मैं तो हर कैसे ही बनादी हूं, जैस ये मिले को सख्षारों मैं बनाती हूं, क्यों सख्षा ये डाल देती मैंने बुला त्रप्ला डालने को? जिस पत्रक हो मुलाई को निकाला हूदा है यह डाला तेल्य fret देले हैं के सकित हूदये इसको तो अभीरी है मैं कैसे बठकाती है इसको कर अ कि Chief बागाओ कैंव Chris ढुदाना तरुना सारा गुस्ता कर Jewish लोग बाशनाया है नहीं को काऊंगी। इतना काश रहना पढ़ना पर दा अबर को यहां बता। पहले देख मैं किती पत्ली हूं। आप दोनों देख सकते हैं, हम दोनों मैं से कौन है मोटा। यह मोटी है मैं पत्ली हूं। और इधर चाय भी बन रही है। इधर देखे इधर बन रही है जी चाए बढ़िया से तो बंजीरी की चपाते हम इसी चीज के साथ खाए के चाए के साथ बढ़िया से मस्त ने इसको फ्रीज बढ़ा है किसको तो देखो इधर कितनी बड़ी-बड़ी रोटिया बनना शुरू हो चुकी है एक यहां पर डाल दी है तववे पर और यह भी पकना शुरू हो चुकी है इधर देखे इधर पूजा दे रही है जी जाड़ू बढ़िया से स्पाई और यह आज रूम की अच्छे से इधर रूम भी साप कर दिया है इधर देखे इधर उट्टी में आपको दिख रहा होगा बंजीरी दिख रही है जो इसके अंदर बेड़ा डाला हुआ है वो दिख रहा है और वहां पर फूल ने भी लग गई अब यह है पूजा का टैलेंट यह ऐसा बोलते कि मैं बिल्कुल भी आट वह नहीं लगाते है तो बिल्कुल भी नहीं लगाती है और मेरे में तो वही पता नहीं कितना लगाती हूं तब आप देख सकते हुए तर कितनी अच्छे से फूल लेगी है फूल जाएगी यह है पूजा का टैलेंट आप सब वह कर सकते हैं उससे संपर्क कर सकते हैं रोटी बनाने के लिए हाना यह बहुत अच्छा खाना बनाती है फ्रेंट तो आप जले हुए पर मस जाना तो जली हुए देख कितनी है पर खाने को यही बहुत बढ़िया वाली होती है वह अधर आचुकी है जी गज़ा गरम गरम चाय कैसे लगी फिर हमारे चाय बोले कैमरमेन कुछ नहीं बोले के लिए यह बिलकुल बहुत पसंद नहीं करते हैं इसलिए बोलने के इच्छुक नहीं है बिलकुल लाचार है और आज हमें फूख से पेट अंदर ही चलेगा इसे दिखा लेजिया है, यह बहुता है, दिखा लेले, थोड़ा, यह है, बंखेकीरी की डोटिया। जली हुई है।ё यह है है, यह है, यह है, यह है मेरा लगीपूस, मेरा लगीपूस, यह है मेरी कजण पूजा सब अलग अलगें इसे हैं sure, सबको alluded.. सबको अलगender कैसे थी है। हूँ याँ तो guys हम हो चुके है यह इदर इधर त्यार और हम जा रहे हैry Sanjoli तक इसको Sanjoli में काम है औरでは Lehr他们 दो अपना जारियों पूजा पूजा। अपलिकार निया हूं दिवभने हम इस ऊडर चाहिए। अनना प्लंग सुझा hack के लिए हैं कभी यहां के लिए तो सब अपने अपने वीजी है तो तो इधर हो मंदेर निकलता है थूड़ी देर के बाद हम भी घर की ओर ढेठीोर कर शुरी सॉड़ी रूम की और गर तो मिलंए आपको बताने क्या थो नहीं दूर कर दिकहें यहां से कुछ इस तरह का वियू दिठा है और इद़से मंदेर बीदे़ MAID हई ढहने अधे मंदेर अभिक्रित के तो यहां से तरह यहां से वी आंदर की he जब चलते हैं जी हम पहला तो अब्ने वी आज तो देख फीलिया होगा बसट तो देखो आखिरकार पुजा को यहां पर मिल ही गई यह जगा तियार होने के लिए तो आप देख सकते हो इधर को मोड़े रहा है अपना सुट दिखा तो आज पुजा ने सुट पेना हुआ है बहुत ही जादा सुन्दर सूट है और इसने बनाई हुए है जी कौन सी सलवार बहुत ही सुन्दर है वाँ लड़की तो अब अपने को बहुत जादा है फस्टाइम मेरे को छोड़ने आ रही है असन जॉली तक और देखो इसको बंठन के गोगल लगा के सिर में उपस गोगल लगाई हुई है इतने तो मैं नहीं नहीं लगा है कुछ तो दोस्ते हम चल अब निकलते हैं इदर से चलो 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 अब लगाई तो दोस्तों मैं भी पहुंच चुकी हूँ जी रूम अभी अभी पहुंच रही हूं तो अब करती हुँ मैं थोड़ा करती हूँ उसके बाद करते हूं खाना बनाने की त्यारी वैसे भूग तो नहीं अभी ठीक रहता है बनाना अगर तो एक बादे बैठ जाए उसके बिल्कुल भी बन नहीं करता है उठने का तो इसलिए भी कर देती हूं काम उतना तो मैंने मुली के पत्ते यहां पर कट कर दिये हैं और इसमें डालोंगे जी में आलू डालोंगे अनली दो क्यूंकि जैसे इतना बड़ा आपको दिख रही है बहुत बड़ी प्लेट में इधर कट कर दिये हैं जी मैंने आलू और मैं इसमें डालोंगे जी आलू और मैंने इसमें डाल दिये हैं और अब दूँगी जी मैं डालोंगे पानी और इसमें स्टीम आने दूँगी तो जो आलू पकने चाहिए और जो यह सब्जी यह भी मतलब इसे रस निकलता है तो वह निकलना चाहिए तो मैं ने पानी तो पहले इंडक्शन पर गरम कर दिया था तो मैं इसको डालूगी पूरा ताटी आलू पके तो मैंने कर दिया है जी कुकर को बन और गैस पर आन कर दी है इसके नी अब भी जैसे मैं अलू डाले तब मैं तब टक ही इसको जोले जलाएकर रखेंगे जब तक मुझे ऐसा आना लगेगी आलू पक चुके है तो तब-तक मैं ऐसी रहने दूगी तो मैं इसमek आने दूगी तीन यह चाह शीट हुआ जाए इपत्यू और यह जायएगी और कुक तो इधर पक चुकी है जी सब्जी और आलू भी पक ही चुके होगे अब देख सकते हो आलू भी अच्छी तरह से पक चुके है तो अब करते हैं जी हम आलू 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 निकालेगा हम इधर के लिए अब इस सब्जी का करेंगे इसमें पानी होता है जिस जो हमने निचोड़ना है अभी अभी देखने में बहुत जादा है अभी जब इसे पानी निकाला जाएगा उसके बहुत कम बनेगी तो फिर बहुत जादा कम भी बनेगी देख सब्जी आप किलना पानी निकालता है तो मैंने कर दी है जी इसके दिए कितने चुपके-चुपके से पीस बन चुके है तो मैं इसको और कटकरती हैं यासे तक ये बहुत अच्छी बनेगी आने के लिए स्वाज़ना से तुने फाहिए तुने हम तो बने तुने के लिए तो अब आप सब जी देख सकते होंगे कितनी सी है सिर्फ इतनी सी है अगर इसमें आलू ला लेंगे तो इसलिए मैं चुपके बने थोड़ी इधर मैंने प्याज, लसुन और मिर्च मैंने कट कर दी है और इधर मैंने सबजी के ऊपर भी थोड़ा बहुत प्याज डाला हुआ है इधर मैंने कडाई में तेल भी डाल दिया है और आप देते हैं जी हम इसको गरम होने अब डालेगे जी हम इसमें जीरा यह ज़िस को फुदी ब्रॉवन होगे क्या र τους जालें लंगे hon Champion तो इसमें हम टुमाटर को नहीं डालेगे और अब डालते हैं जी अम इसमें सबची चुमाटर को डालते हैं । जालते हैंuç शुमाटर को अब ख忍तो हैं मिटकी हैं जा का बालते हैं जा बमया को जो ठना खब हैं गचान साथ चान जालते हैंसरे औरे पाला स सा गड़कर वहांड़ हैं पहा है। तो चलो जी यह सब जी भी वैसे बन के त्यार ही हो चुकी है अब इसको देगे हम दो मिनिट के लिए ऐसे ही रहने धीमियाज पर तो मैंने बहुत ही कम धीमियाज रखी हुए इसके नीचे तो वैसे सबजी और आलू तो वैसे ही पहले इसे ही पक चुके है तो बॉइल यह करने बढ़ते हैं तो इसमें जिसे तड़का वगरा दिया है तो यह मिक्स करना बढ़ता है बाकी तो यह बन के त्यार हो चुकी है तो इसके लिए अब यह मिंगर से बेखने दे रहने देती हूं और फिर सब्जी का आनन्द लेते हैं खाने में बढ़ी आसे इधर लंच भी निकल चुका है तो लंच में यहां पे तो पनी रोजावल है और यह तो सब्जी है जो अभी बनाई है मैंना और असके साथ मैं त अपना लंच का आनन्द लेते हैं तो चलो जी हम भी लंच कर देते हैं देखते हैं कैसी बनी हुई है ठीक ही बनी हुई है मतलो उसी जादा खास भी नहीं है बनी हुई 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 है बनी हुई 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